मेरी भाषा हिंदी भाषा में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे अव्यय या अविकारी शब्दों के बारे में। पिछले वीडियो में हम क्रिया विशेषण के बारे में विस्तार से चर्चा कर चुके हैं। क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, साथ में क्रिया विशेषण के कितने प्रकार होते हैं। आज के इस वीडियो में हम बाकी के अविकारी शब्दों के बारे में पढ़ेंगे। संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अविकारी शब्दों के बारे में हम संस्कृत व्याकरण में भी पढ़ते हैं, इंग्लिश ग्रामर में भी पढ़ते हैं। तो जब भी कोई टॉपिक हमारा हिंदी का होता है, अगर वो सेम टॉपिक इंग्लिश में भी हम ध्यान देते हैं और साथ में संस्कृत में अगर वही टॉपिक आता है उसके बारे में ध्यान से पढ़ते हैं, तीनों व्याकरण को अगर हम इंटर रिलेट कर देते हैं तो चीज़ें हमें और ज़्यादा समझ में आती हैं। तो आइए देखते हैं इंग्लिश ग्रामर में क्रिया विशेषण को क्या कहते हैं। एडवर्ब आपने जरूर पढ़ा होगा। संबंध बोधक को पोस्ट पोजिशन कहते हैं, समुच्चय बोधक को कंजक्शन कहते हैं और विस्मयादि बोधक को इंटरजेक्शन कहते हैं। अब जब भी आप इंग्लिश ग्रामर में इनके बारे में देखेंगे तो हिंदी ग्रामर को आप उसके साथ जोड़ सकते हैं और इस तरीके से हमारी परिभाषाएँ और स्पष्ट हो जाती हैं। क्रिया विशेषण से संबंधित वीडियो आप देख सकते हैं जिसमें हमने विस्तार से चर्चा की है क्रिया विशेषण किसे कहते हैं और उसके कितने प्रकार होते हैं। आज के इस वीडियो में बारी-बारी से हम चर्चा करेंगे संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। आइए सबसे पहले जानते हैं संबंध बोधक के बारे में। संबंध बोधक जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, यहाँ पर किसी के बीच में संबंध दिखाया जाता है। अब किस किस के बीच में संबंध दिखाया जाता है इसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले हम एक उदाहरण देखते हैं, एक कहानी सुनते हैं। गांव के बाहर एक तालाब था। उस तालाब के किनारे पीपल का एक पेड़ था। पेड़ के नीचे एक सांप का बिल था। बिल के सामने ही तालाब के भीतर तरह-तरह की मछलियां रहती थी। सांप अपने शिकार के पीछे दूर तक चला जाता। इस छोटी सी कहानी में हमने कुछ शब्दों को नीले रंग से हाईलाइटेड कर दिया है, जैसे कि के बाहर, के किनारे, के नीचे, के सामने, के भीतर, के पीछे। इन सभी शब्दों से हमें पता चलता है कि ये संज्ञा शब्दों से संबंध जोड़ने का काम कर रहे हैं। जो हमारे वाक्य है, वाक्य में ये संज्ञा शब्दों के साथ संबंध को बता रहे हैं और इसी कारण से इनको हम संबंध बोधक शब्द कहते हैं। आइए कुछ और उदाहरण देखते हैं। मैं रोटी की जगह चावल खाऊंगा। इस उदाहरण में रोटी और चावल के बीच में हमने की जगह शब्दों का प्रयोग किया है और ये शब्द रोटी का चावल के साथ संबंध बता रहे हैं। विद्यालय के चारों ओर बगीचा है। विद्यालय और बगीचे के बीच में के चारों ओर शब्दों का प्रयोग किया है और ये सारे शब्द विद्यालय और बगीचे के बीच में संबंध दिखा रहे हैं कि जो बगीचा है वो विद्यालय के चारों ओर है। खुशी के मारे वह नाच उठा। खुशी और नाचने का संबंध यहाँ बताया गया है कि खुशी के मारे वह नाच उठा। खुशी इतनी ज़्यादा थी कि वह नाचने लगा।
अपने पिताजी के साथ राम भी मेला देखने गया। पिताजी और राम के बीच में संबंध क्या है कि पिताजी के साथ राम भी मेला देखने गया। इन वाक्यों में की जगह, के चारों ओर, के मारे, के साथ, ये सभी शब्द संबंध बोधक अव्यय का काम कर रहे हैं। यानी अब हमारी परिभाषा कैसे हो जाएगी? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका वाक्य के दूसरे शब्दों से संबंधों का बोध कराते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। संबंध बोधक शब्द संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के साथ प्रयोग किए जाते हैं और साथ में वाक्य में आए दूसरे शब्दों के साथ ही उनका संबंध दिखाते हैं। आइए संबंध बोधक के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जानते हैं। पहले, बाद, बाहर, भीतर, पास आदि शब्द संबंध बोधक तथा क्रिया विशेषण दोनों रूपों में प्रयोग किए जाते हैं। पिछले वीडियो में हमने देखा क्रिया विशेषण शब्दों में पहले, बाद, बाहर, भीतर, पास ये सभी शब्द प्रयोग किए गए थे। जब इन शब्दों का प्रयोग क्रिया के साथ किया जाता है तब वे क्रिया विशेषण बन जाते हैं, यानी कि क्रिया की विशेषता बताने के लिए किया जाता है तो ये क्रिया विशेषण का काम करते हैं। लेकिन जब इन्हीं शब्दों का प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम के साथ किया जाता है और वाक्य में दूसरे शब्दों के साथ संबंध दिखाने के लिए किया जाता है तो ये संबंध बोधक का काम करते हैं। आइए एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। सीमा भीतर खड़ी है, तो यहाँ पर खड़ी यानी खड़ा होना क्रिया है और क्रिया के आगे हमने भीतर शब्द का प्रयोग किया है जो क्रिया की विशेषता बता रहा है। तो भीतर शब्द इस उदाहरण में क्रिया विशेषण का काम कर रहा है। दूसरा उदाहरण है, सीमा घर के भीतर खड़ी है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, घर हमारा संज्ञा शब्द है और घर के भीतर, तो संज्ञा शब्द का यहाँ इन शब्दों के साथ संबंध दिखाने की कोशिश की गई है, इसीलिए के भीतर शब्द इस वाक्य में संबंध बोधक का काम कर रहा है। इसलिए हमें शब्दों को रटना नहीं है कि पहले, बाद, भीतर इस तरह के शब्द क्रिया विशेषण होंगे। हमें उनके वाक्य में प्रयोग को देखना है और वाक्य में प्रयोग जिस तरह से किया गया है उसी के आधार पर हम अपनी परिभाषा लगाएंगे कि वो शब्द क्रिया विशेषण का काम कर रहे हैं या संबंध बोधक का काम कर रहे हैं। संबंध बोधक के रूप में प्रयोग करते समय इनके साथ के, की, से आदि जोड़े जाते हैं। आप देख रहे हैं ऊपर वाले उदाहरण में सिर्फ भीतर शब्द का प्रयोग किया है, लेकिन दूसरे उदाहरण में जहां पर संबंध बोधक का कार्य किया जा रहा है वहां पर भीतर के साथ के शब्द का प्रयोग किया है। यानी संबंध बोधक शब्दों के आगे विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, लेकिन क्रिया विशेषण के रूप में जब इनका प्रयोग करते हैं तो इनके आगे किसी प्रकार की विभक्ति का प्रयोग नहीं किया जाता। एक और उदाहरण आप देख सकते हैं, बबलू कबीर से पहले आया, कबीर से पहले आया। यहाँ से पहले शब्द संबंध बोधक का कार्य कर रहा है और साथ में पहले शब्द से पहले से विभक्ति का प्रयोग किया गया है। कबीर पहले आया, आना क्रिया की विशेषता क्या है कि वो पहले आया, तो यहाँ पर ये पहले जो शब्द है क्रिया विशेषण का काम कर रहा है। हम इनकी पहचान परिभाषा को लगाकर वाक्य को समझकर बड़ी आसानी से कर सकते हैं।
संबंध बोधक और क्रिया विशेषण में हमें कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ और उदाहरण आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे वह मधुर गाती है, तो गाने की विशेषता क्या है कि वह मधुर गाती है। क्रिया की विशेषता बताने के कारण मधुर शब्द यहाँ पर क्रिया विशेषण का कार्य कर रहा है। इसी प्रकार से दूसरे उदाहरण में वह पुष्पा से मधुर गाती है, तो यहाँ पर पुष्पा और जो गाना है उसके बीच में संबंध दिखाया जा रहा है कि पुष्पा से मधुर गाती है, तो से मधुर जो शब्द है वो हमारा यहाँ पर संबंध बोधक का कार्य कर रहा है। ऐसे ही दूसरे उदाहरण में मैं सामने रहता हूँ, रहने की विशेषता क्या है, क्रिया की विशेषता क्या है कि वो सामने रहता है, तो सामने शब्द यहाँ क्रिया विशेषण का कार्य कर रहा है। लेकिन दूसरे उदाहरण में उसने दादाजी के सामने झूठ बोल दिया, तो यहाँ पर दादाजी और झूठ बोलने के बीच में संबंध दिखाया जा रहा है के सामने, और साथ में सामने शब्द के आगे विभक्ति का प्रयोग किया गया है। इस बात से भी हम पहचान कर सकते हैं कि जहाँ पर क्रिया विशेषण शब्द का प्रयोग किया जाएगा उसके आगे विभक्ति का प्रयोग नहीं होगा, लेकिन संबंध बोधक शब्दों में जिन शब्दों का प्रयोग किया जाएगा उनके आगे विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। आइए समुच्चय बोधक शब्दों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले चित्र देखते हैं, चित्र में क्या दिखाया गया है। यदि मुझे देर हो गई तो बस छूट जाएगी, तो यहाँ पर तो शब्द को हमने हाईलाइटेड किया है। बस रुकी और मैं उतर गया, और शब्द को हमने हाईलाइटेड किया है। ये दोनों ही जो शब्द हैं वो दो वाक्यों को जोड़ने का कार्य कर रहे हैं। कंजक्शन, समुच्चय बोधक, यानी कि ये जो शब्द होते हैं ये दो वाक्यों को, दो शब्दों को जोड़ने का काम करते हैं। इसी कारण से इनको समुच्चय बोधक शब्द कहा जाता है। पहले चित्र में यदि मुझे देर हो गई, ये एक हमारा वाक्यांश है। बस छूट जाएगी, ये हमारा दूसरा वाक्यांश है, और दोनों को जोड़ने का कार्य तो शब्द की सहायता से किया जा रहा है, तो यहाँ पर तो शब्द समुच्चय बोधक कहलाएगा। दूसरे चित्र में हमने देखा बस रुकी, ये हमारा एक वाक्यांश है। मैं उतर गया, ये हमारा दूसरा वाक्यांश है, और दोनों को जोड़ने के लिए हमने और शब्द का प्रयोग किया है। तो समुच्चय बोधक शब्द दो वाक्यों को, दो वाक्यांश को या दो शब्दों को जोड़ने का कार्य करते हैं। परिभाषा देखते हैं। जो शब्द दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं उन्हें समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए या, अथवा, तथा, और, किंतु, परंतु, यद्यपि, तथापि, बल्कि, अन्यथा, इसलिए, मगर, की, जो कि, इस तरह के जो शब्द होते हैं वो जब हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं तो या तो ये शब्द दो शब्दों को जोड़ने का कार्य करते हैं, या दो वाक्यांश को जोड़ने का कार्य करते हैं, या दो वाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं। देखते हैं किस किस प्रकार से ये कार्य करते हैं। दो शब्दों, वाक्यांशों, वाक्यों को जोड़ना, ऐसी स्थिति में इन्हें संयोजक कहा जाता है। संयोजक का अर्थ होता है जोड़ने वाला।
जैसे उदाहरण हम देख सकते हैं, लक्ष्य और अमन मित्र हैं। तो यहाँ पर लक्ष्य और अमन दो शब्दों को हमने और की सहायता से जोड़ दिया है। तो यानी कि दो शब्दों को जोड़ने का कार्य किया गया है यहाँ पर। गरिमा एवं उर्मिला खेल रही है। इस वाक्य में भी गरिमा और उर्मिला को जोड़ने का कार्य एवं शब्द की सहायता से किया गया है। तो इस तरह जब जोड़ने का कार्य किया जाता है तो उनको हम कहते हैं संयोजक। संयोजक का अर्थ ही होता है जोड़ने वाला। दूसरा हमारा समुच्चय बोधक शब्दों का कार्य क्या होता है? दो वाक्यों में विरोध, कारण, परिणाम बताना। या तो दो प्रकार के वाक्यों में विरोध दिखाया जाएगा, या एक वाक्य का कारण दूसरे में बताया जाएगा, या एक वाक्य का परिणाम दूसरे वाक्य में बताया जाएगा। और जब समुच्चय बोधक शब्द इस तरह से कार्य करेंगे तो उनको हम कहेंगे विभाजक। विभाजक अर्थात बांटने का कार्य करना। या तो विरोध दिखाने का कार्य किया जाएगा, या कारण बताने के लिए, या परिणाम दिखाने के लिए। उदाहरण के लिए, समर मूर्ख है परंतु उसका भाई बुद्धिमान है। तो यहाँ पर हम विरोध देख रहे हैं कि दोनों बातें एक दूसरे के विपरीत हैं। सभी जानते हैं कि हमें समय का सदुपयोग करना चाहिए। और तीसरी प्रकार से हम इनका प्रयोग विकल्प सूचक के रूप में कर सकते हैं। दो पदों, वाक्यों के बीच में विकल्प की स्थिति उत्पन्न करने के लिए इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए, तुम उत्तर दोगे या मैं दूं, यहाँ पर दो ऑप्शन है हमारे पास, या तो तुम उत्तर दो या फिर मैं दूं। तो यहाँ पर विकल्प की स्थिति है। मेहनत करो अन्यथा पछताओगे, यानी मेहनत करना और पछताना दोनों विकल्प है, मेहनत करोगे या फिर पछताओगे। तो यहाँ पर विकल्प सूचक शब्दों का प्रयोग किया गया है। तो हमने देखा जो हमारे समुच्चय बोधक शब्द हैं वो तीन प्रकार से कार्य करते हैं, संयोजक का कार्य करते हैं, विभाजक का कार्य करते हैं और विकल्प की तरह कार्य करते हैं। अविकारी शब्दों का अगला प्रकार है विस्मयादि बोधक या इंटरजेक्शन, जिसको आप इंग्लिश ग्रामर में इंटरजेक्शन के रूप में पढ़ते हैं। विस्मय का अर्थ होता है हैरानी। कोई ऐसी बात या वस्तु देखकर हम बिल्कुल हैरान हो जाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? विस्मय। तो यानी कि हमें शब्द का अर्थ पता चल गया, विस्मय का अर्थ पता चल गया, तो परिभाषा इससे जुड़ जाती है। जहाँ पर जिन शब्दों से हमें हैरानी प्रकट हो, हम बिल्कुल देखकर उसको हैरान हो जाएं, चौंक जाएं, या तो खुशी के मारे चौंक जाएं या दुख के मारे चौंक जाएं, तो ऐसे शब्द जहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं उनको हम विस्मयादि बोधक कहेंगे। चलिए, ये तो नाम से हमने इसका मतलब निकाला। अब उदाहरण देखते हैं। अरे ये क्या हो गया। अरे शब्द को ध्यान से देखिए, अरे ये क्या हो गया, एकदम से हम चौंक गए हैं, लग रहा है इस चित्र में कि चोरी हो गई है। हाय मैं लुट गया। अब हाय शब्द दुख को दिखा रहा है, हाय मैं लुट गया यानी कि चोरी हो गई, सारा सामान चोरी हो गया। तो हमने देखा बड़ी हैरानी की बात है यहाँ पर। शाबाश तुमने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, तो खुशी से हम कह रहे हैं शाबाश, यानी कि यहाँ पर हम बिल्कुल हैरान हो रहे हैं कि इतना अच्छा काम किया, वाह मुझे प्रथम पुरस्कार मिला।
तो इस तरह के शब्द जहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं उनको हम विस्मयादिबोधक शब्द कहते हैं। आपने देखा होगा जब आपको कोई सरप्राइज़ देता है तो आप कितने हैरान हो जाते हैं। वो सरप्राइज़ हमारे लिए अच्छा भी हो सकता है, वो सरप्राइज़ हमारे लिए बुरा भी हो सकता है। जो शब्द हर्ष, हर्ष यानी खुशी, शोक यानी दुख, घृणा यानी नफरत, भय यानी डरना, आश्चर्य यानी हैरानी आदि भावों को प्रकट करते हैं उन्हें विस्मयादिबोधक कहते हैं। यानी कि जो शब्द हर्ष, शोक, घृणा, भय, आश्चर्य आदि भावों को प्रकट करने वाले होते हैं उन्हें हम विस्मयादिबोधक कहते हैं। उदाहरण के लिए घृणा के रूप में हम कई बार कहते हैं छी कितना गंदा है, हाय बड़ा ही दुखी हो जाते हैं हम, क्या ऐसा हुआ है, अरे वह आ गया। इस तरह के जो शब्द हम प्रयोग करते हैं ये सारे विस्मयादिबोधक शब्द होते हैं। साथ में विस्मयादिबोधक शब्दों के पीछे एक विशेष प्रकार का चिन्ह हम लगाते हैं। पूर्ण विराम के नीचे एक बिंदु लगाते हैं और ये चिन्ह जरूरी होता है विस्मयादिबोधक या विस्मय सूचक शब्दों के साथ लगाना, क्योंकि इस चिन्ह के द्वारा ही हम विस्मयादिबोधक शब्दों को पहचान सकते हैं। विस्मयादिबोधक शब्द जहाँ भी वाक्य में प्रयोग किए जाएंगे तो विस्मयादिबोधक चिन्ह का लगाना आवश्यक है और इनकी पहचान हम बड़ी आसानी से कर सकते हैं। आइए विस्मयादिबोधक शब्दों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जानते हैं। विस्मयादिबोधक शब्दों का संबंध केवल मन के भावों से होता है। हम मन में क्या महसूस करते हैं, जो हैरानी के भाव, विस्मय के भाव होते हैं, वो हमारे मन के भाव होते हैं, किसी भी व्यक्ति को देखकर, किसी भी वस्तु को देखकर। इनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से नहीं होता। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। आपने देखा पूरे वाक्य में सबसे अलग इन शब्दों का प्रयोग करते हैं। इनका वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ संबंध नहीं होता, क्योंकि ये अपने आप में ही हैरानी प्रकट करते हैं, अपने आप में पूरे भाव को स्पष्ट प्रकट करने वाले होते हैं। इनका प्रयोग करते समय शब्द के बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाना जरूरी है। आप विस्मयादिबोधक चिन्ह को देख सकते हैं। अगर ये आपने नहीं लगाया तो आप विस्मयादिबोधक शब्दों को अधूरा लिखेंगे। विस्मयादिबोधक शब्दों का जहाँ भी प्रयोग करेंगे वहाँ पर विस्मयादिबोधक चिन्ह के साथ ही इनका प्रयोग करेंगे। विस्मयादिबोधक शब्दों का जैसा उच्चारण किया जाता है वैसा ही अर्थ देने वाले होते हैं। यानी कि अगर हमने एक शब्द को ऐसे उच्चारण किया, अरे वह आ गया, यानी हम बहुत खुश हैं। अरे वह चला गया, यानी हम बहुत दुखी हैं। जैसे हम उच्चारण करेंगे, खुशी के भाव से उच्चारण करेंगे तो वो हमारा हर्ष सूचक शब्द होगा। अगर दुख के भाव से उच्चारण करेंगे तो वो शोक सूचक शब्द होगा। यहाँ पर आप कुछ और उदाहरण देख सकते हैं। वाह क्या कैच लिया है, तो वाह शब्द के पीछे विस्मयादिबोधक चिन्ह नहीं लगा है, मिसप्रिंट है। अगर हम ऐसे लिखेंगे तो हमारा गलत हो जाएगा। जब भी हम विस्मयादिबोधक शब्दों का प्रयोग करेंगे तो विस्मयादिबोधक चिन्ह अवश्य लगाएंगे। शाबाश, आगे भी इसी प्रकार का पुरस्कार जीतना। अरे आप देख सकते हैं पीछे हमने विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग किया है। अरे आप कब आए, आहा कितना सुंदर दृश्य है, छी कितनी बदबू है।
साथ ही आप देख रहे हैं इनका वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ कोई संबंध नहीं है। छी, कितनी बदबू है। छी जो शब्द है वो अपने आप में हमें नफरत या घृणा को दिखा रहा है कि हम बहुत बुरा महसूस कर रहे हैं। हाय, बेचारा घायल हो गया। तो यहाँ पर हाय शब्द है वो अपने आप में पूर्ण भाव को स्पष्ट कर रहा है। बाप रे, इतना बड़ा सांप। तो इस प्रकार से हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं। विस्मयादिबोधक शब्दों से किस प्रकार के भाव महसूस हम करते हैं उनके आधार पर इनको निम्न प्रकार से हम बांट सकते हैं। हर्ष सूचक, हर्ष का मतलब होता है खुशी। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हमारी खुशी को प्रकट करते हैं, जैसे वाह, आहा, वाह तुमने तो बहुत अच्छी खबर दी है। कुछ शब्द होते हैं जो दुख को प्रकट करने वाले होते हैं, जैसे आहा, हाय, उफ। यहाँ पर हमने देखा आहा शब्द हमने खुशी वाले शब्द में भी प्रयोग किया है, दुख वाले में भी किया है, क्योंकि इसके उच्चारण पर और हमारी भावनाओं पर निर्भर करता है कि हम किस तरह से इसका उच्चारण करते हैं। दुखी होकर करेंगे तो वो शोक सूचक कहलाएगा, खुश होकर करेंगे तो वो हर्ष सूचक कहलाएगा। आश्चर्य सूचक, अरे क्या, ओह, इस तरह के शब्द होते हैं। प्रशंसा सूचक, जब हम किसी की तारीफ करते हैं, बड़ी हैरानी में तारीफ करते हैं, खूब, शाबाश, बहुत अच्छा। चेतावनी सूचक, होशियार, खबरदार, सावधान। घृणा सूचक, छी छी, धत। संबोधन, अरे, ओ, सुनो। किसी को संबोधित करने के लिए जब हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं तो वो संबोधन सूचक शब्द होते हैं। इस तरह से ये कुछ प्रकार हैं जो विस्मयादिबोधक शब्दों के प्रकार हैं। और साथ में यहाँ पर विस्मयादिबोधक शब्दों के पीछे विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग नहीं किया है, लेकिन हमें जब भी इनका प्रयोग करना है तो पीछे विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग जरूर करना है। यहाँ पर आप और भी शब्द देख सकते हैं जो कभी क्रोध के भाव प्रकट करने वाले होते हैं, कभी प्रशंसा, अनुमोदन, चेतावनी, भय, आशीर्वाद, संबोधन। तो इन सभी शब्दों को आप देख सकते हैं। साथ में इन सभी शब्दों के पीछे हमने विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग किया है। ये सभी शब्द अविकारी शब्द थे जिनमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता। लिंग, वचन और कारक के अनुसार इनमें कोई परिवर्तन नहीं होता। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा संबंध बोधक शब्दों को, समुच्चय बोधक शब्दों को और विस्मयादि बोधक शब्दों को। पहले वीडियो में हमने क्रिया विशेषण शब्दों को देखा। अव्यय और अविकारी शब्दों के ये चार मुख्य प्रकार थे। एक और भी प्रकार है निपात। निपात के बारे में हम किसी और वीडियो में पढ़ेंगे। मुख्य रूप से इन्हीं भेदों को हम अविकारी या अव्यय शब्दों का प्रकार मानते हैं। आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा। वीडियो कैसा लगा फीडबैक जरूर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद।